बावी और बहनों, गुजरात हमेशा से और साधरन सामर्थ वाले लोकों की भूमी रही है। पुज्य बापू और सरदार पटेल से लेकर गुजरात के अनेक सपुतों ने देश को सामाजिक और आर्थिक नेत्रत्व दिया है। मुझे खुशी है कि किसान सुर्योदय योजना के माद्यम से गुजरात फिर एक नई पहल के साथ सामने आया है। सुजलाम, सुफलाम और सवनी योजना के बाद अब सुर्योदय योजना गुजरात के किसानों के लिए मिल का पत्थर साबित होगी। किसान सुर्योदय योजना में सर्वोच्च प्रात्विक्ता गुजरात के किसानों की आवशक्ता को दी गई है। बिजली के एक शेत्रे में बरसों से गुजरात में जो काम हो रहे थे वोई इस योजना का बहुत बड़ा आधार बने है। एक समय था जब गुजरात में बिजली की बहुत किल्लत रहती थी। 24 गंटे बिजली देना बहुत बड़ी चुनोती थी। बच्चों की पढ़ाई हो, किसानों के लिए सिंचाई हो, उद्योकों के लिए कमाई हो, ये सब कुछ इस एक कारण से बहुत प्रभावित होता था। ऐसे में बिजली के उत्वादन से लेकर, ट्रांस्मिशन तक हर प्रकार की कैपिसिटी तैयार करने के लिए मिशन मोड पर काम किया गया। गुजरात देश का पहला राज्य था, जिसने सौर उर्जा के लिए एक दसक पहले ही व्यापक नीती बनाई थी। जब साल 2010 में पाटन में सोलार पावर प्लांट का उत्गाटन हुआ था। तब किसी ने कलपना भी नहीं की थी कि एक दिन भारत दुनिया को वन सन, वन वर्ल्ड, वन ग्रीड उसका रास्ता दिखाएगा। आज तो भारत, सोलर, पावर के उत्पादन और उप्योग दोनों के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में है। बिते छे सालों में देश साओर उर्जा के उत्पादन के मामले में दुनिया में पांचवे नंबर पर पहुँच चुका है और तेजी से आगे बढ़ रहा है। भाईव और बहनों, जो गाउं से नहीं जुड़े हैं, खेती से नहीं जुड़े हैं, उन मेंसे बहुत कम को ही पता होगा कि किसानों को सिंचाई के लिए जादा तर रात में ही बिजली मिलती है। ऐसे में खेत में सिंचाई के समय किसानों को राद भर जागना पड़ता है। जुनागर्ट और गीर सोमनाज जैसे इलाकों में जहां से किसान सुर्योदय योजना शुरू हो रही हैं, वहां तो वाइड लाइफ जंगली जानवरों का भी भहुत जादा खत्रा रहता है। इसलिए किसान सर्वोदय योजना न सिर्फ राज्य के किसानों को सुरक्षा देगी बल्कि उनके जीवन में नया सवेरा भी लाएगी। किसानों को रात के बजाए, जब सुबह सुर्योदय से लेकर के रात नौ बजे के दोरान त्री फेज बिजली मिलेगी, तो यह नया सवेरा ही तो है। मैं गुजरात सरकार को इस बात के लिए भी बढ़ाई दूँगा कि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभावित किये बीना ट्रांस्मिशन की बिलकुल नई केप्रिसिटी तयार करके यह काम किया जा रहा है। इस योजना के तहट अगले दो तिन वर्षों में लगभग साड़े तीन हजार सरकीट किलो मिटर नई ट्रांस्मिशन लाइनों को बिशाने का काम किया जाएगा। मुझे बताया गया है कि आने वाले कुछ दिनों तक हजार से जादा गाउं में ये योजना लागु भी हो जाएगी। इन में भी जादा गाउं आदिवासी बाहुल्य इलाकों में हैं। जब इस योजना का पूरे गुजरात में विस्तार हो जाएगा तो ये लाखों किसानों के जीवन को उनकी रोजमरा की जिन्दगी को पूरी तरह बदल देगी।